Hello everyone, welcome to my channel Doha Aroma. आज मैं आप लोग के साथ मटन चाप की रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो कि खाने में बहुत ही डिलीशियस लगता है और बहुत ही आसानी से और झटपट बन जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और जो बॉइलिंग के लिए इंग्रेडिएंट चाहिए हमें वो आपकी स्क्रीन पर आ रहे हैं। यहाँ पर मैंने 500 ग्राम मटन का चाप लिया है जिसको अच्छे से वॉश कर लिया है। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं आगे भी बहुत सारी वीडियोस लाने वाली हूँ। यहाँ पर मैंने एक कुकर लिया है और कुकर में हम सारे जो मटन चाप है उसको डाल देंगे। उसके बाद इसमें 1 टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट जाएगा। यहाँ पर मैंने 3 चम्मच दही लिया है जिसमें से 1 चम्मच दही अभी डालेंगे, बाकी मैरिनेशन में काम आएगा। 1/4 छोटा चम्मच कुटी काली मिर्च, 1/4 छोटा चम्मच ही नमक जाएगा इसमें। अच्छे से मिक्स कर लें। अब इसमें हम 2 से 3 टेबल स्पून पानी डालेंगे। पानी हमें ज़्यादा नहीं डालना है और कुकर का ढक्कन लगाकर 1 से 2 सीटी आने देंगे और उसके बाद गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। अब कुकर की विसल ख़त्म हो चुकी है और आप देख सकते हैं कि इसमें बहुत ज़्यादा पानी है, तो हम बस गैस का फ्लेम हाई कर देंगे और इस पानी को सुखा लेंगे। आप देख सकते हैं कि 80% ये पानी सूख चुका है, बस थोड़ा सा बचा हुआ है। अब पानी बिल्कुल अच्छे से सूख चुका है। गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने देंगे। आपके फ़ोन स्क्रीन पर मैरिनेशन का इंग्रेडिएंट शो कर रहा है तो आप उसको देख सकते हैं और पहले से ही नोट डाउन कर सकते हैं। अब हमें चाप को मैरिनेट करना है तो उसके लिए हमें एक मिक्सिंग बोल चाहिए। अब इसमें हम 1 टीस्पून रेड चिली पाउडर डालेंगे। इसकी क्वांटिटी आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब इसमें 2 टेबल स्पून तंदूरी मसाला जाएगा। अगर आपके पास नहीं है तो आप कोई भी चिकन मटन का मसाला यूज़ कर सकते हैं या फिर स्किप कर सकते हैं। हाफ टी स्पून चाट मसाला जाएगा। अगर आपके पास तंदूरी मसाला नहीं है तो आप चाट मसाले की क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं। 1 टेबल स्पून ही इसमें बेसन जाएगा। पिंच ऑफ फूड कलर, ये ऑप्शनल है, अगर आप इसको नहीं डालना चाहते तो स्किप कर सकते हैं। साथ ही इसमें 2 चम्मच कॉर्नफ्लोर जाएगा। आपके पास नहीं हो तो चावल का आटा या फिर अरारोट भी डाल सकते हैं। थोड़ी सी कसूरी मेथी, हाफ टी स्पून नमक, नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रखें। 1 चम्मच इसमें नींबू का रस जाएगा और जो दही मैंने बचा कर रखी थी उसको भी डाल देंगे। दही डालने के बाद अब इस सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो सारे मसाले हैं वो एक साथ मिक्स हो सकें। मिक्स करने के बाद अब हम इसमें मटन चाप डालेंगे। मटन को बॉईल करते समय ध्यान रखिएगा कि जो मटन की क्वालिटी होती है वो हर जगह अलग अलग होती है, तो आप अपने हिसाब से इतनी सीटी लगा सकते हैं कि जो मटन है वो 70% बॉयल हो सके। अब हम सारे मसाले को मटन पर अच्छे से कोट कर लेंगे।
कोट करने के बाद हमें अब इसमें 2 टेबलस्पून मक्खन डालना है। मक्खन डालने से जो मटन का टेस्ट है वो इन्हेंस हो जाएगा। अब सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसको रैप करेंगे और ढककर आधे घंटे के लिए फ्रीज़ में रख देंगे। आप चाहे तो इसको तुरंत भी फ्राई कर सकते हैं, लेकिन मैं इसको आधे घंटे के लिए फ्रीज़ करूँगी, उसके बाद इसको फ्राई करूँगी। तो आधे घंटे बाद मिलते हैं। तेल गरम हो चुका है और मैंने गैस का फ्लेम लो कर दिया है। लो फ्लेम पर हम चाप इसमें डालेंगे और उसके बाद गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे। अब एक एक करके मैं इसमें चाप डाल रही हूँ। मैं एक साथ सारे चाप को नहीं फ्राई करूँगी, आप चाहे तो इसको फ्रीज़र में रख कर बाद में भी फ्राई कर सकते हैं। अब 1 मिनट के बाद हम इसको पलटेंगे ताकि दूसरी साइड भी पक सके। इसे हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि ऑलरेडी जो मटन है वो कुक हो चुका है। मैंने मीडियम फ्लेम पर ही इसको फ्राई किया है। 3 से 4 मिनट लगा है मुझे इसको फ्राई करने में और ये अब परफेक्ट तैयार हो चुका है। अब मैं इसको एक टिश्यू पेपर पर निकाल लूँगी। कितना अच्छा लग रहा है देखने में। आप भी ट्राई कीजिए और अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए। इस बकरीद पर इसको बनाना मत भूलिएगा। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और सबको ज़रूर पसंद आएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much. अब इसमें मैं थोड़ा सा चाट मसाला स्प्रिंकल करूँगी और नींबू और थोड़े से वेजी सलाद के साथ इसको सर्व करूँगी। Thank you so much.